So hey guys, welcome back ARNE gamer. तो कैसी हो आप लोग? होप कि आप लोग बढ़िया होंगे एंड गाइज आगे भी बढ़िया रहना। तो फ्रेंड आज की इस वीडियो में आप लोग को बात करने वाला हूँ कि जैसा आप लोग को Winterland न्यू इवेंट चल रहा है क्रिसमस डे का फ्रेंड, तो आप लोग देख सकते हैं इसमें आप लोग को बहुत सारे रिवार्ड डेली मिल रहा है। एंड उसके बाद फ्रेंड आप लोग को मैं बता दूँ 1 जनवरी से आप लोग को एक टोकन देखने के लिए मिलेगा जिसका नाम है Flower token. तो ये आप लोग को टोकन किस तरह से मिलेगा फ्रेंड, अभी से आप लोग कैसे कलेक्ट कर सकते हो, इस वीडियो में मैं आप लोग को फुल डिटेल में बताऊँगा। तो चलिए फ्रेंड वीडियो को स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एक रिक्वेस्ट है कि अभी तक वीडियो को लाइक नहीं किए हो तो वीडियो को लाइक कर देना। एंड मेरे भाई अभी तक चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना, क्योंकि हमारे इस चैनल पे Free fire से related tips and trick video आते रहते हैं। तो चलिए फ्रेंड अब मैं वीडियो को स्टार्ट करता हूँ। तो फ्रेंड आप लोग ये बैनर देख रहे हैं ना, आप लोग ये बैनर में देख सकते हो जैसा कि आप लोग को 25 दिसंबर से आप लोग को डेली एक, जैसा कि फर्स्ट में आप लोग बॉक्स खोले थे फ्रेंड, तो बॉक्स ओपन किए थे तो आप लोग को वहाँ एक ग्रेनेड का स्किन मिला था एंड आप लोग डायमंड वोचर वेपन वोचर भी मिला होगा फ्रेंड। एंड उसके बाद मैं आप लोग को बता दूं, जब आप लोग 1 जनवरी को गेम खोलेगा ना तो आप लोग गेम खेलिएगा तो उसमें आप लोग को टोकन कलेक्ट करने के लिए मिलेगा। इस तरह से टोकन जैसा कि आप लोग देख सकते हैं यहाँ स्क्रीन पे आप लोग को Flower token दिख रहा ना, इस तरह से आप लोग को टोकन मिलेगा। तो मेरे भाई आप लोग को क्या करना है गाइस कि उस टोकन को कलेक्ट करना है एंड कलेक्ट करने के बाद आप लोग को उसको कलेक्ट करके रखना है फ्रेंड। एंड उसके बाद मैं आप लोग को बता दूं जैसा कि आप लोग को यहाँ 3 फीमेल बंडल दिख रहा है एंड उसके बाद आप लोग सर्फबोर्ड देख सकते हैं फ्रेंड। मैं आप लोग को बता दूं यहाँ आप लोग को मैजिक क्यूब का बंडल जितने भी है ना वो सारे बंडल आप लोग को ऐड किया जाएगा एंड आप लोग ये Flower token से वो सारे बंडल आप लोग ले सकते हैं। जिस तरह से आप लोग मैजिक क्यूब से लेते हो फ्रेंड उसी तरह से आप लोग को ये Flower token से देखने के लिए मिलेगा। तो आप लोग को ये कब से मिलेगा, 1 जनवरी को आप लोग टोकन कलेक्ट करना स्टार्ट कर देना। तो फ्रेंड एंड उसके बाद मैं आप लोग को बता दूं कि और आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा टोकन कलेक्ट करने के लिए आप लोग को क्या करना पड़ेगा फ्रेंड, आप लोग जैसा कि देख सकते हैं बरमूडा, तो आप लोग को क्या करना, क्लासिक बरमूडा गेम खेलना फ्रेंड। एंड उसके बाद आप लोग रैंक भी खेल सकते हो। तो आप लोग को क्या करना है, जैसे ही आप लोग गेम खोलेगा ना तो आप लोग को उसमें मिशन कंप्लीट करने के लिए दिया जाएगा कि जैसा कि आप लोग को इतना मीटर, अगर जो 100 मीटर आप लोग चलते हो तो आप लोग को एक टोकन मिलेगा एंड इतना ये करते हो मिशन कंप्लीट, जिस तरह से आप लोग बैचेस कंप्लीट करते हो तो उसी तरह से आप लोग को मिशन दिया जाएगा। अगर जो वो कंप्लीट कर लोगे तो आप लोग को वहाँ से भी टोकन मिलेगा। एंड उसके बाद आप लोग गेम खेलते हो फ्रेंड, गेम खेल के जैसे ही आप लोग बैक होगे ना तो आप लोग जैसे ही बैक आइएगा फ्रेंड तो आप लोग को वहाँ से भी आप लोग को ये Flower token मिलेगा। तो आप लोग क्या करना फ्रेंड, बहुत सारे आप लोग को Flower token आप लोग को कलेक्ट करना है। तो फ्रेंड आप लोग को क्या करना है, अभी से आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा गेम प्ले कीजिए।
एंड ये टोकन आप लोग कलेक्ट करके रखना फ्रेंड, जब आप लोग को एक्सचेंज करने के लिए ये सारे बंडल आप लोग को मिलेगा तो आप लोग वहाँ ज़्यादा टोकन रहेगा तो ही आप लोग बहुत सारे बंडल एक्सचेंज कर पाइएगा। अगर जो आप लोग के पास टोकन कम रहेगा फ्रेंड तो आप लोग एक या दो बंडल ही ले पाओगे, लेकिन आप लोग ज़्यादा से ज़्यादा टोकन रहेगा तभी आप लोग सारे बंडल आप लोग ले पाइएगा। तो फ्रेंड आप लोग को क्या करना है, बस आप लोग को टोकन कलेक्ट करके रखना है। एंड मेरे भाई जैसे ही एक्सचेंज का ऑप्शन आएगा तो आप लोग क्या करना है, एक्सचेंज करके बहुत सारे बंडल ले लेना। जिस तरह से मैं ले लूँगा फ्रेंड आप लोग को मैं वीडियो बना दूंगा नेक्स्ट वीडियो में, तो आप लोग देख लेना नेक्स्ट वीडियो में आप लोग को कौन कौन सा बंडल बेस्ट रहेगा एंड कौन सा बंडल आप लोग को लेना होगा उसके बारे में मैं आप लोग को फुल डिटेल में बताऊंगा। तो फ्रेंड आप लोग को वीडियो कैसा लगा मेरे भाई कमेंट में जरूर बताइएगा। एंड अभी तक वीडियो को लाइक नहीं की हो तो वीडियो को लाइक कर देना एंड चैनल पे नए हो तो चैनल को भी सब्सक्राइब कर देना। तो चलिए फ्रेंड आज का वीडियो में इतना ही था, अब मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, जब तक के लिए जय हिंद जय भारत।